अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my YouTube channel Syed Saadi. तो गाइस आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको किसी भी सॉन्ग को slow and reverb में चेंज करके सिखाने वाला हूँ कि आप किस किस तरीके से अपने किसी भी सॉन्ग को अपनी मर्जी से slow and reverb में क्रिएट कर सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें और साथ में मेरी वीडियो को भी ज़रूर लाइक करें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए अपनी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस इसको slow and reverb में चेंज करने के तकरीबन दो ऑप्शन हैं। इसको आप KineMaster में भी कर सकते हैं और Capcut में भी कर सकते हैं। तो आपको मैं दोनों एप्लीकेशन पर क्रिएट करके सिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपने KineMaster एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ से आपने कोई भी एक रेशो सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ से यूट्यूब का सिलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद डायरेक्ट यहाँ से मीडिया पर जाऊँगा, इमेज एसेस्ट में से एक फ़ोटो को डाउनलोड कर लूँगा, कोई भी फ़ोटो अपलोड यहाँ पे कर लूँगा। तो ये ब्लैक कलर की फ़ोटो है, जो जितना आपने सॉन्ग रखना होगा उतना आप इसको यहाँ पर कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से मैं कोई भी सॉन्ग सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो मेरे पास यहाँ पर बी टाउन सॉन्ग है तो वो मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसको मैं आप जो slow and reverb में क्रिएट करके सिखाऊँगा। तो उसके लिए अब आपने सबसे पहले इसको स्टार्ट में से ट्रिम करना है। तो जहाँ से जो पार्ट आपको चाहिए वो पार्ट आपने वहाँ ले लेना है।
ਦੇਸੀਆਂ ਦਾ ਵੱਜਦਾ ਜੋ ਹੁੱਡ ਮਿੱਤਰਾ ਕੁੰਡੀਆਂ
तो आप ये सॉन्ग सुन सकते हैं, बिल्कुल ये नॉर्मल सॉन्ग है। तो इसको भी मैं आपको क्रिएट करके सिखाने वाला हूँ। तो उसके बाद इसको हम यहाँ लास्ट में से भी ट्रिम कर लेंगे। अब उसके बाद आपको इसको एक बार एक्सपोर्ट कर लेना है सॉन्ग को, क्योंकि हमारे पास ऑडियो था तो हमने इसको वीडियो बनाया है। अगर आपके पास वीडियो है तो आप यही प्रोसेस अभी यहाँ से आप देखें। तो अभी आपको यहाँ से पूरा बैक करना है। बैक करने के बाद आपने इसको सॉन्ग को यहाँ से डिलीट कर लेना है और अगेन यहाँ पर आपने इमेज एसेस में जाके कोई कलर को आपने सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से मैं वाइट कलर को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद इसकी लेंथ को सॉन्ग के हिसाब से मैं रख लेता हूँ। अब उसके बाद मैं यहाँ पर लेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके डायरेक्ट मीडिया पर जाऊँगा और यहाँ से जो हमने अभी ये सॉन्ग एक्सपोर्ट किया है वो मैं इसको यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ। तो ये सॉन्ग मैंने यहाँ पर ऐड कर लिया। इसको हम स्लो slow and reverb में क्रिएट करने वाले हैं। उसके बाद आप सॉन्ग चाहें सॉन्ग को ऐसे गायब भी कर सकते हैं या तो आप यहाँ से इसकी एक्सट्रैक्टेड ऑडियो भी निकाल सकते हैं। तो अब उसके बाद मैं सबसे पहले यहाँ पर आ जाऊँगा स्पीड वाले ऑप्शन पे, जहाँ से स्लोमो आप वगैरह अप्लाई करते हैं। तो यहाँ से इसकी स्पीड को मैं वन से एक पॉइंट पीछे या दो पॉइंट पीछे आप अपने सॉन्ग के हिसाब से रख सकते हैं।
ਦਾ ਵੱਜਦਾ ਜੋ ਹੁੱਡ ਮਿੱਤਰਾ
तो अभी यहाँ पर आपने सॉन्ग सुनना है तो इसको मैं इस तरीके से स्लो किया है। तो इसको मैं कुछ इतना स्लो करता हूँ। अब उसके बाद हम इसको थोड़ा सा रिवर्ब वाला ऑप्शन टच दे देते हैं। अब उसके लिए आपने अगेन यहाँ पर इस मिक्सचर पर आना है और यहाँ से आपको लास्ट में एक पेज का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस पेज को अगर आप आगे की तरफ बढ़ाएंगे तो आपको कुछ ऐसा साउंड आएगा।
ਦਾ ਵੱਜਦਾ ਜੋ
अगर आप इसी पिच को माइनस टू पे इस तरह लाएंगे तो ये कुछ इस तरीके से साउंड करेगा।
ਵੱਜਦਾ ਜੋ ਹੁੱਡ ਮਿੱਤਰਾ ਕੁੰਡੀਆਂ ਦੇ।
तो ये डिफरेंस आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप इसको अपनी मर्ज़ी से भी कर सकते हैं। और अब उसके बाद हमारा इतना काम यहाँ पर हो चुका है और उसके बाद जो है हमने इसको एक्सपोर्ट कर लेना है। तो अब बारी आती है Capcut की। Capcut में आपने सबसे पहले यहाँ पर एक ब्लैक कलर का बैकग्राउंड ऐड कर लेना है और उसके बाद इसका जो लोगो होता है उसको आपने वाटर मार्क को यहाँ से डिलीट कर लेना है। और उसके बाद सिंपली से आपने अपना जो सॉन्ग होगा नॉर्मल वाला वो आपने यहाँ पर ऐड ऑडियो पर क्लिक करके साउंड में जाकर आपने अपना ऑडियो जो है यहाँ पर ऐड कर लेना है। तो यहाँ से मैं वही बी टाउन सॉन्ग को यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ। तो अब इसको मुझे जहाँ से चाहिए इतना मैं इसको यहाँ से कट कर लेता हूँ। तो अब इसको मैं यहाँ से कुछ इस तरीके से पीछे ले आता हूँ। अब उसके बाद इस पर भी हम स्लो मोशन को अप्लाई करेंगे। तो यहाँ से स्पीड पर आऊँगा, स्पीड को आप अपने हिसाब से एडजस्ट वगैरह कर सकते हैं। तो मैं इसको ज़ीरो पॉइंट एट या ज़ीरो पॉइंट नाइन के पास रखूँगा। उसके बाद आपने इसकी पेज पर क्लिक करना है और ये ऑटोमेटिक आपका slow and reverb पे क्रिएट हो जाएगा। तो उसके बाद आपने इसको सिंपली से एक्सपोर्ट कर लेना है। सो I hope कि वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें। अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलेंगे इंशाल्लाह न्यू वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।